हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सेशन में आप सभी का। आज फिर से एक बार हम एक साथ यहाँ पर हैं फिजिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने के लिए, और वो टॉपिक है rise of liquid in a capillary tube of insufficient height. Friends, पिछले वीडियोस में हम लोगों ने rise of liquid in a capillary tube पढ़ा है। That means कि अगर एक कंटेनर जिसमें हमने लिक्विड लिया है, कोई भी लिक्विड हमने फिल किया और इसमें हम एक कैपिलरी ट्यूब खड़ा करते हैं, तो ये लिक्विड राइज कर जाता था या कुछ केसेस में फॉल भी करता है, depending on the type of liquid and the type of the container. कैसा कंटेनर है, कैसा मटेरियल है हमारी कैपिलरी ट्यूब का और लिक्विड हम किस प्रॉपर्टी का ले रहे हैं, उस पर डिपेंड करता है कि लिक्विड कैपिलरी ट्यूब में राइज करेगा या फॉल करेगा। लेकिन आज हम उसी में एक स्टेप आगे चलते हुए, यानी पिछले वीडियो में जो पढ़ा उससे एक स्टेप आगे चलेंगे और देखेंगे rise of liquid in a capillary tube of insufficient height. तो आइए इस डिस्कशन को हम आगे बढ़ाते हैं बिना डिले किए हुए, और आगे के डिस्कशन में हम स्टार्ट करते हैं जो कि पिछले वीडियो में आपने देखा कि एक कंटेनर में आपने एक लिक्विड ले रखा है और इसमें हमने एक कैपिलरी ट्यूब को खड़ा कर दिया। और ऑफ कोर्स यहाँ हम लिक्विड और कंटेनर या material of the capillary tube, जो कैपिलरी ट्यूब का मटेरियल है वो, और लिक्विड ऐसी प्रॉपर्टी का है कि जैसे ही कैपिलरी ट्यूब को लिक्विड में आप खड़ा करते हैं, कैपिलरी ट्यूब में लिक्विड राइज करता है, यानी ऊपर चढ़ता है। और आप जानते हैं कि एक कुछ फिक्स हाइट तक ऊपर जाएगा और वहां जाकर के लिक्विड रुक जाता है आगे राइज करना। जैसे कि यहाँ आप देख पा रहे हैं कि इसके आसपास जो लिक्विड का लेवल है उसके कंपैरिजन में कुछ एच हाइट तक लिक्विड ऊपर चढ़ता है और वहां पहुंच करके चढ़ना रुक जाता है। इसकी डिटेल स्टडी हम लोग पिछले वीडियो में कर चुके हैं कि किस हाइट तक चढ़ेगा और कहां पर जाकर के रुकेगा। Height to which a liquid rises in a capillary tube is given by this formula. ये जो हमें एक्सप्रेशन यहाँ पे मिला हुआ है, ये पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने डिराइव किया है कि ये एच हाइट जहां तक लिक्विड कैपिलरी ट्यूब में राइज करता है वो हम कैसे निकाल सकते हैं, और वो रिलेशन हमें मिलता है H is equal to two T cos theta divided by R rho G.
यहाँ आप जानते हैं कि ये टी क्या चीज है, टी है surface tension of the liquid. जो लिक्विड हम ले रहे हैं उसका पृष्ठ तनाव है। थीटा आप जानते हैं angle of contact. Angle of contact की भी पिछले वीडियोस में हम आप, हमने आपने डिटेल डिस्कशन किया है। तो थीटा यहाँ पे एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है, कैपिटल टी सरफेस टेंशन है लिक्विड का। रो आप जानते हैं, rho is the density of the liquid. Small g भी आप जानते हैं acceleration due to gravity. And small r जो लिया हुआ है that is radius of this capillary tube. जिस कैपिलरी ट्यूब को हम लिक्विड में खड़ा कर रहे हैं उस कैपिलरी ट्यूब का रेडियस है स्मॉल are, और इस फैक्ट को हमने यहाँ मेंशन कर दिया है इन दो लाइन में। Here we have a capillary tube of radius R dipped in a liquid of surface tension capital T and density rho, यानी लिक्विड की डेंसिटी है रो, लिक्विड का सरफेस टेंशन है capital T. And here the angle of contact theta is acute angle and hence liquid meniscus is concave. ये फैक्ट हम आप पहले ही देख चुके हैं, जैसा कि यहाँ दिख रहा है इस केस में एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट थीटा जो है वो एक्यूट एंगल ही होगा और इस वजह से जो लिक्विड मेनिस्कस है वो कॉन्केव शेप का आपको दिख रहा है। कॉन्वेक्स शेप है तो उसकी भी हम, हम लोग चर्चा पिछले वीडियो में कर चुके हैं। यहाँ हमने कॉन्केव शेप वाला और एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट थीटा जहां पे एक्यूट एंगल है वो वाला केस लिया है, जहां लिक्विड कैपिलरी ट्यूब में ऊपर राइज करेगा और एच हाइट तक जाकर के रुक जाएगा। अब आज के टॉपिक में हमें मेन क्या देखना है, rise of liquid in a capillary tube of insufficient height. Means कि अगर हम कैपिलरी ट्यूब को लिक्विड में खड़ा करेंगे तो हमारा जो लिक्विड है वो राइज करेगा कैपिलरी ट्यूब में, ऊपर की ओर चढ़ता है और एच हाइट पर जाकर के चढ़ना बंद कर देता है, यानी यहीं तक जाकर के रुक जाएगा। अब अगर हम इस टॉपिक पर जाएं तो हम क्या कहेंगे कि एच हाइट तक लिक्विड को चढ़ना है, लेकिन हमें जो कैपिलरी ट्यूब दी गई उसकी पूरी हाइट ही एच से छोटी है। That means मान लीजिए कि हमारी कैपिलरी ट्यूब की हाइट यहीं तक है, इसके आगे ट्यूब की हाइट ही नहीं है, तो अब क्या होगा, लिक्विड राइज तो करेगा और अगर हाइट कैपिलरी ट्यूब की एच से छोटी हो जाए तो क्या ये कैपिलरी ट्यूब को पार करके बाहर गिरने लग जाएगा लिक्विड? नॉर्मली यही आता है माइंड में कि लिक्विड राइज करेगा और ऊपर से निकल करके बाहर गिरेगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा।
अगर कैपिलरी ट्यूब की हाइट, जो एच हाइट जहाँ तक लिक्विड को राइज करना था, चढ़ना था, उससे कम रह जाती है तो भी लिक्विड कैपिलरी ट्यूब में ऊपर तक चढ़ करके ऊपर से बाहर की तरफ नहीं गिरेगा। अब क्या होगा यहाँ पर? यहाँ होगा ये कि लिक्विड जिसको एच हाइट तक चढ़ना था लेकिन कैपिलरी ट्यूब की हाइट एच से कम रह गई, तो लिक्विड क्या करेगा, उसको जाना यहाँ तक था पर वहाँ तक वो जा ही नहीं पाया क्योंकि कैपिलरी की हाइट कम है। तो जहाँ तक हाइट मिलेगी लिक्विड वहाँ तक चढ़ेगा और वहीं पे रुक जाएगा, उसको बाहर नहीं निकलना। अब रुकेगा तो बैलेंस कैसे होगा? तो वो बैलेंस करने के लिए जो लिक्विड मेनिस्कस का रेडियस है, radius of the liquid meniscus, वो इस तरीके से अपने आप को सेट करता है कि टॉप तक लिक्विड चढ़ेगा और फिर रेडियस अपने आप को एडजस्ट करेगा, रेडियस के एडजस्टमेंट की वजह से लिक्विड वहीं पर रुक जाएगा। अब ये रेडियस और हाइट का क्या रिलेशन है, कैसे रेडियस बैलेंस कर देता है लिक्विड को, वो हम आगे देखने वाले हैं। लेकिन ये याद रखिए कि कभी भी कैपिलरी ट्यूब के टॉप पर जाकर के लिक्विड बाहर निकल करके नहीं गिरेगा, चाहे कैपिलरी ट्यूब की हाइट कितनी ही कम क्यों ना हो। तो आइए हम यहाँ देखते हैं कि लिक्विड जिसको एच हाइट तक चढ़ना था, अब एच हाइट की हमें कैपिलरी ट्यूब नहीं मिली तो क्या होगा। The relation between, हमें यहाँ इस रिलेशन की जरूरत पड़ने वाली है, इसलिए हम यहाँ पे रिलेशन भी नोट कर लेते हैं। किसके बीच में, relation between the radius small r of the capillary tube. जो कैपिलरी ट्यूब हम ले रहे हैं ये उसका डायमीटर है, उसका हाफ कर दें तो कैपिलरी ट्यूब का radius, and radius of the capillary tube small r है, and radius of curvature capital R of the liquid meniscus. Liquid meniscus का रेडियस हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। आप जानते हैं जो आउटर सरफेस है लिक्विड का, इसी को आप लिक्विड मेनिस्कस कहते हैं। अब ये देखिए कॉन्केव शेप लिए हुए है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो लिक्विड मेनिस्कस है वो इस किसी गोले का ही तो एक पार्ट है। अब जिस गोले का पार्ट है लिक्विड मेनिस्कस, उसी स्फीयर का जो रेडियस होगा, यानी कैपिटल आर आप देख रहे हैं, वो लिक्विड मेनिस्कस का रेडियस हो जाएगा। और इन दोनों के बीच यानी स्मॉल are और कैपिटल आर का रिलेशन हम लोग पहले भी निकाल चुके हैं, और यहाँ पर भी आप सीधे-सीधे देख सकते हैं कि ये रिलेशन आ रहा है स्मॉल are और कैपिटल आर का। कैसे आ रहा है, देखिए यहाँ पे एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है थीटा, और स्मॉल are जो है वो ये कैपिलरी ट्यूब की वॉल से परपेंडिकुलर है, इस टेंजेंट पे परपेंडिकुलर है कैपिटल आर। अगर टेंजेंट और wall of the capillary tube के बीच एंगल बन रहा है थीटा, तो इनके परपेंडिकुलर्स यानी स्मॉल are और कैपिटल आर के बीच भी एंगल कितना बन जाएगा, थीटा बन जाएगा। यहाँ आप देख रहे हैं कि हमने इसीलिए स्मॉल are और कैपिटल आर के बीच भी एंगल ले लिया है थीटा। अब आप ये वाला डायग्राम ऑब्जर्व करिए, देखिए राइट एंगल ट्रायंगल होगा। क्यों राइट एंगल ट्रायंगल होगा? क्योंकि स्मॉल are आपकी कैपिलरी ट्यूब का रेडियस है। ये राइट एंगल ट्रायंगल में आप देखें cos theta is equal to, cos theta क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस, और बेस क्या है स्मॉल are और हाइपोटेनस है कैपिटल आर। तो cos theta is equal to base upon hypotenuse, इसको अगर हम रीएडजस्ट करें तो इसी के रीएडजस्टमेंट से हमें ये रिलेशन मिलता है capital R is equal to small r upon cos theta. और ये कैपिटल आर के रिलेशन को जो ये पीछे हम लोगों ने रिलेशन अभी देखा था H is equal to two T cos theta upon R rho g, इसमें स्मॉल are की जगह हम वैल्यू रख देंगे in terms of capital R, यानी यहीं से अगर हम देखें तो small r is equal to capital R cos theta हमें मिल जाएगा। और स्मॉल are की जगह कैपिटल आर कॉस थीटा जैसे ही रखेंगे रिलेशन में हमें ये रिलेशन मिल गया। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दें तो ये रिलेशन आ जाता है। आप चाहें तो डायरेक्ट भी इस रिलेशन को यूज कर सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने जब डिराइव किया था इस रिलेशन को पिछले वीडियो में तो पहले यही रिलेशन आता है और इससे हम लोगों ने ये जो पीछे रिलेशन निकाला है वो रिलेशन हमें मिलता है। ये वाला रिलेशन हमें बाद में मिला था जिसे हमने डिराइव किया था बाय यूजिंग this relation. तो आप इसको डायरेक्ट भी रख सकते हैं, ये लंबा डेरिवेशन आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इस रिलेशन को आप ध्यान से देखें अगर, तो इसमें देखिए एच टर्म है और इधर ये कैपिटल आर यानी radius of the liquid meniscus ये है आपके पास। अगर हम इस कैपिटल आर को लेफ्ट साइड ट्रांसफर करें तो एच इंटू are आपको मिलेगा, H into R is equal to two T upon rho g. उससे हमने देखिए यहाँ हमने निकाल दिया H R is equal to two T upon rho g. अब इसमें देखिए two T upon rho g ये टर्म कांस्टेंट टर्म होगा। क्यों? क्योंकि फॉर the given liquid आपको टी रो जी ये तीनों चीजें कांस्टेंट मिलेंगी। अगर T rho and g constant है तो ये टर्म कांस्टेंट हो गया। That means in the given case, in the given liquid, H into R, this term will be constant. यानी हम सिर्फ एच की बात नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ आर की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ कांस्टेंट क्या है, एच इंटू are.
अब अगर हम ये कहें कि हमें जो कैपिलरी ट्यूब मिली है वो इनसफिशिएंट हाइट की है, यानी लिक्विड को राइज करना था यहाँ एच हाइट तक, लेकिन इस कैपिलरी ट्यूब की हाइट ही एच से छोटी हो गई, तो यहाँ से लिक्विड राइज करेगा और यहीं तक पहुँच करके रुकना है, उसको बाहर नहीं गिर रहा है। और मान लीजिए ये हाइट है एच डैश, तो अब देखिए पहले एच के साथ लिक्विड मेनिस्कस का रेडियस are था, अब आपको एच हाइट तक लिक्विड चढ़ने के लिए ही नहीं कंडीशन बन रही है, लिक्विड हमारा एच डैश यानी कम हाइट तक चढ़ के रुक गया। तो इसका मतलब क्या है, आर बढ़ जाना चाहिए तभी एच इंटू are का प्रोडक्ट कांस्टेंट रहेगा। देखिए एच जो था, एच से कम हाइट हमें मिल पा रही है, तो एच अगर कम रह जाएगा तो आर करस्पॉन्डिंग बढ़ जाए अगर, तो एच इंटू आर कांस्टेंट बना रहेगा। That means कि अगर जो कैपिलरी ट्यूब है उसकी हाइट कम रह जाए, वो इनसफिशिएंट हाइट का है, तो लिक्विड उस इनसफिशिएंट हाइट की कैपिलरी ट्यूब में टॉप तक राइज करेगा, यानी सबसे ऊपर के पॉइंट तक राइज करेगा और ऊपर पहुँच करके थोड़ा सा फैल जाएगा, यानी जो रेडियस उसका जो कर्वेचर ऐसे कुछ था, इसमें रेडियस ऑफ कर्वेचर छोटा होगा, सेंटर से इसकी डिस्टेंस देखिए तो रेडियस ऑफ कर्वेचर छोटा होगा, लेकिन अगर यही टॉप पर पहुँचे और थोड़ा सा ये फैल जाए तो अब देखिए जिस गोले का पार्ट है उसका रेडियस अपने आप बढ़ जाएगा। लिक्विड जैसे ही टॉप पे पहुँच के फैलेगा तो रेडियस ऑफ कर्वेचर बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से जो एच और करस्पॉन्डिंग are का जो प्रोडक्ट है वो कांस्टेंट बना रह जाएगा। तो यहाँ कंडीशन क्या हुई कि अगर कैपिलरी ट्यूब की हाइट कम रह जाती है, यानी एच की जगह एच डैश ही मिली और H dash is less than H, तो ऑफकोर्स टॉप तक लिक्विड चढ़ेगा और ऊपर पहुँच करके फैल जाएगा, जिसकी वजह से जो आर डैश नया रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो पहले वाले रेडियस ऑफ कर्वेचर यानी आर से बड़ा हो जाएगा। एच कम रह गया तो रेडियस फैल करके आर डैश बड़ा हो गया, जिसकी वजह से H R is equal to H dash R dash बना रहेगा। और यहाँ से आपको मिल गया कि कैपिलरी ट्यूब अगर इनसफिशिएंट हाइट की है, the liquid rises to the top and spreads out to a new radius of curvature R dash given बाय कैसे निकालेंगे आर डैश की वैल्यू, इसी रिलेशन से। R dash is equal to क्या हो जाएगा, H R upon H dash. कितना फैलेगा वो आप इस रिलेशन से निकाल सकते हैं कि नया radius of curvature liquid meniscus का कितना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ आप ये समझ गए कि अगर कैपिलरी ट्यूब की हाइट एच से कम रह जाती है तो लिक्विड टॉप से बाहर निकल करके गिरेगा नहीं, बल्कि क्या होगा कि लिक्विड टॉप तक चढ़ जाएगा। This H dash is less than H, तो लिक्विड क्या करेगा, टॉप तक चढ़ जाएगा। देखिए बिल्कुल टॉप तक आ गया और ऊपर पहुंच करके इसका जो रेडियस कम था, कर्वेचर ज्यादा दिख रहा था, लेकिन यहाँ ऊपर पहुंचेगा, जो ये ऐसे केस था इसके बजाय ये फैल गया। जब ये फैल जाएगा तो इसका रेडियस बड़ा हो जाएगा, एच कम रह गया तो रेडियस बड़ा हो जाएगा। और ये कितना बड़ा होगा ये आपने कहाँ से निकाला, H into R is equal to H dash into R dash. यहां से आप निकाल लेंगे कि आर डैश कितनी वैल्यू का होगा कि हमारा लिक्विड बैलेंस हो जाए। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करेंगे। आगे की जानकारी के लिए आगे के वीडियोस देखते रहिए और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.